हेलो फ्रेंड्स, केमिस्ट्री के बे इंपॉर्टेंट प्रश्न जो ग्रुप डी में बार बार पूछे गए उन प्रश्नों की श्रृंखला को लेकर फिर से हम एक बार आ चुके हैं और आज भी हम देखेंगे वो इंपॉर्टेंट प्रश्न जो डायरेक्टली पूछे गए हैं Railway के ग्रुप डी एग्जामिनेशन में। चलिए सेशन को शुरू करते हैं। अपना पहला सवाल है कि निम्नलिखित में कौन सा एक धनायन है, इनमें से कौन जो है वो एक कैटायन है। तो कैटायन का मतलब होता है जो पॉजिटिव चार्ज रखे और एनायन का मतलब होता है जो निगेटिव चार्ज रखे, ठीक है। तो इसमें आपको ये पता करना है कि कौन सा कैटायन है, मतलब किस कंपाउंड के ऊपर पॉजिटिव का चार्ज लगेगा। देखो मैं अब इसको कर लेता हूँ। जब आप हाइड्रोक्साइड देखोगे तो हाइड्रोक्साइड के ऊपर चार्ज होता है माइनस का, मतलब हमको तो प्लस का चार्ज देना और यहाँ पर माइनस है, मतलब ये तो ऑप्शन होने से रहा। इसी प्रकार कार्बोनेट का भी चार्ज होगा और नाइट्रेट का भी जो चार्ज होता है वो सब जो होता है वो माइनस ही होता है। तो ये तो जितने भी हैं ये सब के सब क्या है, ये सब ऋणायन है, मतलब ये सब क्या है, एनायन है। तो यहाँ पर जो अपना सवाल का जवाब है वो है अमोनिया। आप अमोनिया को देखोगे तो अमोनिया का जो चार्ज होता है वो होता है एन एच फोर प्लस, मतलब ये जो होता है वो एन एच फोर आयन रखता है बेसिकली। तो अपना सही जवाब हो जाएगा, इस प्रश्न का सही उत्तर है अमोनिया, क्योंकि अमोनिया जो है वो एन एच फोर प्लस आयन को रखता है जो कि एक धनायन है। अपना दूसरा प्रश्न है कि हीलियम को छोड़कर सभी नोबेल गैसों में बाहरी सेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो देखो ध्यान रखना है कि जो भी नोबेल गैसेस होते हैं, बेसिकली नोबेल गैसेस जो होते हैं वो ग्रुप 18 एलिमेंट कहलाते हैं और इसके जो आउटर मोस्ट सेल होते हैं, जो बाहरी सेल होती है, उसमें हमेशा क्या होगा कि पहला सेल तो दो का बनता है जो हीलियम का है, दूसरा वाला सेल का जो है आठ बनता है और उसके बाद जो भी इसके बनेंगे, बेसिकली नोबेल गैसेस की बात करें तो बहुत सारे नोबेल गैसेस है, बेसिकली सात नोबेल गैसेस के बारे में हम लोग पढ़ते हैं जो है helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, इस प्रकार के गैसेस है। तो उसमें से सवाल है कि हीलियम को अगर छोड़ दिया जाए तो बाकी गैस के अंत में क्या आता है। तो देखो मैं एक आध बता देता हूँ, जैसे कि मान लो हीलियम अगर छोड़ दिया, नियॉन लेते हो तो नियॉन का एटॉमिक नंबर दस होता है, तोड़ेंगे तो टूटेगा दो, दो आठ, ठीक है। इसी प्रकार आप आगे बढ़ोगे तो हीलियम नियॉन अठारह पे आता है आर्गन, इसको भी तोड़ोगे तो दो आठ आठ। देखो आप बार बार पा रहे हो कि अंत में क्या आ रहा है, आठ आ रहा है, तो इस प्रश्न का सही जवाब क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। मतलब हीलियम को अगर छोड़ दिया जाए तो जो भी आउटर मोस्ट सेल होंगे किसके लिए, नोबेल गैसेस के लिए, तो वो आठ होने वाला है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपना अगला प्रश्न यह है कि ओजोन के एक अणु में कितने परमाणु होते हैं। देखो ओजोन का फॉर्मूला ही होता है ओ थ्री, तो यहाँ पर निश्चित रूप से कितने परमाणु हैं तो तीन है, तो बिल्कुल सही जवाब Railway ने भी दिया है, वो जवाब है थ्री। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अगला प्रश्न है कि the metal that can be cut with a knife. तो बताइए वो कौन सा ऐसा मेटल है जिसको आप नाइफ से काट सकते हो। तो देखो वो दो ही ऐसे मेटल है जिसको आप छुरी से काट सकते हो, पहला है सोडियम और दूसरा है पोटासियम।
लेकिन आप ज़्यादातर जगह पे देखोगे तो सोडियम ही जवाब होता है, इसलिए आपको याद कर लेना है कि सोडियम जो है उसे आप छुरी से काट सकते हो। अपना अगला प्रश्न जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, देखो ये ग्रुप डी का ग्यारह दस अठारह के पेपर में पूछा है कि अमोनिया के N1 और H2 के द्रव्यमान हमेशा अनुपात में होते हैं, मतलब नाइट्रोजन और हाइड्रोजन के अनुपात जो है वो हमेशा एक अनुपात में होते हैं। तो बेसिकली अमोनिया जब आप देखोगे तो अमोनिया का फार्मूला क्या होता है, तो अमोनिया का फार्मूला होता है एन एच थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर नाइट्रोजन का जो एटॉमिक वेट है वो कितना होता है, तो चौदह होता है, जबकि हाइड्रोजन का एटॉमिक वेट एक होता है और तीन एटम है तो एक गुना तीन मतलब तीन होगा, मतलब आंसर जब भी होगा तो फोर्टीन इस टू थ्री के रेशियो में होगा और वही अपना सही जवाब भी है, आंसर है फोर्टीन इस टू थ्री। हम बढ़े अगले प्रश्न पर, उससे पहले हम आपको बता दें अनअकैडमी लेकर आया है आप सभी के लिए रेलवे ग्रुप डी को पाने के लिए बहुत ही अच्छा सा मौका, क्योंकि यहाँ पर मिल रहे हैं आपको भारत के वे सर्वश्रेष्ठ टीचर जो कई जगह पढ़ाते हैं, लेकिन उनका एक कलेक्शन अनअकैडमी अपने तरफ से लाया है आप सबों के लिए। तो आप भी इनसे जुड़ सकते हैं, हमारे कई प्रकार के बैचेज इसमें चल रहे हैं, आप देख सकते हो हर प्रकार की बैचेज चल रही है, आप इनसे जुड़िए और अपने एम को पूरा कीजिए, अपने लक्ष्य को पूरा कीजिए। क्या करना होगा इससे जुड़ने के लिए? इससे जुड़ने के लिए आपको हमारे यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है, वहां से आप ऐप को डाउनलोड करें। और अगर आप इस कोर्स को परचेज करते हो, इनके कोर्स को, इनके टेस्ट को परचेज करते हो, अगर आप वहां पर हमारा code A S two zero two one, देखो यहाँ लिखा है A S two zero two one, जब अप्लाई करते हो तो यहाँ आपको मिलता है दस प्रतिशत तक का डिस्काउंट, जो है आपके लिए बिल्कुल ही सही। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न पर। अपना अगला प्रश्न है कि रासायनिक गुणों में मेंडलीव के कौन से तत्वों द्वारा बनाए गए यौगिकों पर ध्यान केंद्रित किया? तो ये है कि मेंडलीव ने किन तत्वों पर ध्यान दिया था, तो ध्यान रखना है कि रासायनिक तत्वों में मेंडलीव ने हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मेटल्स पे ज़्यादा ध्यान दिया था, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन एलिमेंट्स पे ज़्यादा ध्यान दिया था। अगला प्रश्न है कि खाद्य पदार्थों का ऑक्सीकरण होने से रोकने के लिए निम्न में से किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो देखो जब भी खान प्रकार खाद्य प्रकाश के खाद्य पदार्थों का अगर ऑक्सीकरण रोकना है तो उसके लिए आपको नाइट्रोजन का उपयोग करना पड़ता है। ये क्या करता है, खराब होने वाली चीज़ों खाने को रोक लेता है। अगला प्रश्न जो कि एक न्यूमेरिकल प्रॉब्लम है, रेलवे ने कई बार पूछा है ऐसे ऐसे प्रॉब्लम्स को। सवाल है कि what is the mass of zero point three moles of oxygen, तो zero point three mole of oxygen का मास क्या होगा? तो देखो सबसे पहले आपको ये समझना है कि ऑक्सीजन का मास होता क्या है। तो ऑक्सीजन का एक मास होता है सोलह, चूंकि यहाँ पर दो है तो सोलह गुना दो मतलब बत्तीस हो जाएगा। और कितने मोल्स कह रहे हैं, जीरो पॉइंट थ्री है, मतलब बत्तीस को जब आप जीरो पॉइंट थ्री से गुना करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा nine point six and your right answer will be nine point six. आप देख सकते हो इस प्रश्न का सही जवाब है नाइन पॉइंट सिक्स ग्राम। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न यह है कि सी ओ टू में कार्बन और CO2 में कार्बन और ऑक्सीजन द्रव्यमान द्वारा अनुपात में मौजूद है। तो सीधी सी बात है कि CO2 में एक कार्बन और एक कार्बन का जो अनुपात होता है वो 12 का होता है, क्योंकि इसका एटॉमिक मास 12 होता है, और ऑक्सीजन दो है तो एक ऑक्सीजन का 16 तो दो ऑक्सीजन का 32, तो आप इसे लिख दो 32। अब काट छाट शुरू करोगे अगर आप तो आपको पता चलेगा चार तिहाई बारह और आठ चौका बत्तीस, मतलब जो रेशियो है वो थ्री टू एट है। और देखो यही आंसर भी सही है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अपना अगला प्रश्न है कि जब हम आवधिक तालिका में समूहों के नीचे जाते हैं तो क्या होता है, मतलब जब आप पीरियोडिक टेबल में नीचे आते हो तो क्या होता है। देखो जैसे जैसे नीचे आएंगे बेसिकली होता है क्या, मैं आपको तरीका बताता हूँ। जब आप ऊपर रहोगे तो ऊपर बनता है दो का सेल, जैसे ही नीचे आएगा दो आठ, उसके नीचे आओगे तो नीचे का सेल बनता है दो आठ अठारह, उसके आगे ही बन सकता है। इसके नीचे आओगे तो दो आठ अठारह बत्तीस, इसके आगे ही बन सकता है। तो आप क्या देख रहे हो, सेल बढ़ता जा रहा है। देखो सेल बढ़ता जा रहा है, बढ़ रहा है ना सेल, टोटल सात सेल ऐसे ऐसे बढ़ सकते हैं, मतलब जैसे जैसे नीचे आते हैं नंबर ऑफ सेल्स बढ़ती चली जाती है। और यहाँ पे यही जवाब है, सेलों की संख्या बढ़ जाती है। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अगला प्रश्न है कि एम कक्ष में शामिल हो सकने वाले इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या कितनी होती है। तो ध्यान रखना है कि एम सेल जो होते हैं, देखो पहले इस बात को आप समझो कि एम सेल होता क्या है। तो पीरियोडिक टेबल में बेसिकली जो होते हैं कई प्रकार के सेल होते हैं, ठीक है। जैसे एक सेल होता है के एल एम और एक होता है एन, ठीक है। तो अलग-अलग सेल होते हैं। तो कह रहा है the maximum number of electrons that can be accommodated in the M shell. तो एम सेल में मैक्सिमम कितना जा सकता है, अगर आप देखोगे तो मैक्सिमम इसमें 18 जा सकता है, 18 से ज़्यादा नहीं जा सकता है। तो अपना सही जवाब हो गया 18, ठीक है। अगला प्रश्न क्या है, अपना अगला प्रश्न है कि दांतों में सड़न शुरू हो जाती है जब मुंह का पीएच डैश से कम होता है। तो इसका जवाब है 5.5। पीएच का मतलब होता है पोटेंज ऑफ हाइड्रोजन या पावर ऑफ हाइड्रोजन। देखो ये सब चीज़ भी Railway ने पूछ रखा है, इसलिए मैं बताता चलता हूँ, एक्स्ट्रा चीज़ भी जो प्रश्न में नहीं है। पीएच का मतलब होता है पावर ऑफ हाइड्रोजन, और जब मुंह का पीएच 5.5 से कम हो जाता है तो दांत जो है वो सड़ना शुरू हो जाता है। इस चीज़ को दिमाग में रखना है। अगला सवाल क्या है, अगला सवाल है कि एसिटिक एसिड के एक मोल में ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते हैं। अब एसिटिक, एसिटिक एसिड आपको पकड़ना है कि उसके एक मोल में ऑक्सीजन के कितने परमाणु होते हैं। तो देखो पहले तो ये जानना है कि एसिटिक एसिड होता क्या है। तो एसिटिक एसिड का फॉर्मूला होता है C H three bond C double O H. तो आप देख रहे हो यहाँ पर ऑक्सीजन कितने हैं, दो हैं, तो अपना सही जवाब हो जाएगा ए, और सही जवाब है दो मोल ऑफ ऑक्सीजन होते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, अगला प्रश्न ये कह रहा है कि एल्यूमिनियम का परमाणु द्रव्यमान 27 और एल्यूमिनियम के 54 ग्राम में मौजूद अणुओं की संख्या कितनी होगी। तो 54 ग्राम है अगर, और एक एक का ग्राम, एक का दो है वो 27 है, तो इसको जब भाग लगाओगे तो कितने मोल निकल जाएंगे, दो मोल निकल जाएंगे, और वही सही जवाब है इसका ए, ऑप्शन ए, जिसका जवाब है दो मोल।
अगला प्रश्न क्या कह रहा है? अगला प्रश्न यह कह रहा है कि which of the following is an amphoteric oxide, इनमें से कौन एमोफेट्रिक ऑक्साइड है? तो देखो एमोफेट्रिक ऑक्साइड एल्युमिनियम ऑक्साइड को कहा जाता है, दिमाग में रखना है, Railway का पूछा हुआ प्रश्न है। मित्रों अभी बस इतना ही है, उससे पहले हम आपको बता दें कि इस प्रकार के जो भी प्रश्न हम करवा रहे हैं, इन प्रश्नों और इनसे भी बेहतर बेहतर प्रश्नों जो R R B group D बार बार पूछता है, उसके लिए हम लोगों ने एक श्रृंखला तैयार की है, इसका नाम है A S O E books. आप इस पुस्तक को परचेज कर सकते हैं, हमारे यूट्यूब के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है, आप इसे परचेज करें। और हमने अभी हाल ही में एक सामान्य विज्ञान पैकेज भी बनाया है जो बहुत ही धारदार है, जो बहुत ही कामगार है। आप इसे पढ़िए, आप इसे परचेज कीजिए और हम आशा करते हैं कि आप ऐसा करेंगे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद। Thank you friends, thank you.